हलो फरेंज कैसे हैं आप सभी उमीद है आप सभी बहुत अच्छे ओंगे बाल विकास के अपने लास वीडियो में हमने बाल विकास को प्रोभित करने वाले कारकों के बार में पढ़ा था आज की विडियो में हम बात करेंगे अपने next और की and अधगम का मतलब होता है लर्निंग, एंगलिस में इसे क्या कहते हैं, लर्निंग कहते हैं, अगर दूसरा मीनिंग देखें, तो हम कह सकते हैं, सीखना, जो भी चीज़ हम सीखते हैं, तो उसका मतलब ही होता है अधगम करना, अधगम कर रहे हैं, लर्निंग कर रहे हैं, ठीक है इसी से सारे आते हैं, Kohler का सिद्धान्त है, Thondike का सिद्धान्त है, इसी topics related है, तो यह सारे चीज़ें important है, अब जो important चीज़ें, वो start हो रही है, तो अच्छे से पढ़ लेते हैं, और आप लोगों को पता से लगया हो, कि अपमारा जो next, एक और चैनल हम लोगों ने बनाया है, एजुकेशन बाइट सौर्ट्स करके, उसकी लिंक मैंने टेलिग्राम ग्रूप में भी डाल दी, तो उसमें भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसे आप सब्सक्राइब कर देंगे, तो यह है कि सौर्ट्स वीडियो जो भी रहती हैं, जैसे डियलेट की रहेगी है, सीटेट की रहेगी है, टेट की रहेगी, important questions की जो भी सौर्ट्स पगर आऊंगी, आपको उस चैनल पर मिल जाएंगी, ठीक है, तो उसे भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, ठीक है, तो चलिए जान लेते हैं अदगम के बारे में, अदगम का आर्थ होता है learning, ठीक है, अब यह बहुत बार यह question पूछा गया है, ठीक है, देखे 2019 में, 20 में, 22 में, 23 में, हर बार यह question पूछा आता है, कि अदगम से आप क्या समझते हैं, तो बैवार में होने वाले परवर्तन को सीखना या अदगम कहते हैं, यह चीज़ याद रखना, simple सी definition है, कि आपके behavior में जो भी चैनिमेंट होता है, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम अदगम कहते हैं, ठीक है, तो बैवार में होने वाले परवर्तन को सीखना या अदगम कहते हैं, मनुष कुछ किरियाओं को बैवार से, ठीक है, कुछ चीज़ों को क्या करता है, अपने behavior से, कुछ को बाताबरेंट से और कुछ को अनभव द्वारा सीखता है सीखना निरलतर चलने वाली एक सार भॉमिक प्रिक्रिया है ठीक है तो बेवार में जो भी परवरतन होते हैं ठीक है वो क्या कहलाता है वो सीखना या अदगम कहलाता है मनुष कुछ क्रियाओं को कैसे सीखता है तो कुछ को अपने BBR से सीखता है वेवार से सीखता है कुछ को बाता ब्रेंट से सीखता है और कुछ को अपने experience याने की अनभव द्वारा सीखता है ठीक है तो सीखने की जो प्रिक्रिया होती ही वो हमेशा चलती रहती है, एक सारभॉमिक प्रिक्रिया ही है, तो सीखने के वारे में आप इतना लिख देंगे, लेकि सिंपल सा लिखा भी विए है कि अधगम बराबर क्या होता है, अभ्यास से अनभव द्यारा बहवार में जो परवरतन होता है, वो अधगम क्यालाता है, य मतलब जो सीखने की प्रिक्रिया होती है, वो कभी एक जैसी नहीं होती है, हम विसा कभी तेज हो जाएगी, बहुत तेज हो जाएगी, आपका बहुत मन लगेगा चीजों को सीखने में, और कभी धीम हो जाएगी, मनी नहीं करेगा आपको सीखने में, जैसे क्या है, जैसे पर आपका मनी नहीं करता है, चोड़ा यार क्या पढ़ना है, पास होई जाएंगे, पढ़ी लेंगे सही से, ठीक है तो यही होता है कि कई सारे कारक जो होते हैं, उनकी बरी से या तो सीखने की गति बहुत तेज हो जाती है, और कभी बहुत धीमे हो जाती है, ठीक है तो यह वो समायोजन में सहायक है अब जैसे आपके सामने कोई नई कंडिशन आ गई है नई प्रस्तिति आ गई तो आप कैसे अपने आपको समायोजित करेंगे जब तक आप चीजों को सीख नहीं पाएंगे तो आप समायोजित कर ही नहीं पाएंगे तो ये सीखना बहुत important होता है इससे क्या होता है समायोजन में सहायक होता है सीखना जो है जीवन भर चलने वाली एक सतत प्रक्रिय है तो मैंने आपको बता कि जीवन भर चलती ही रहती है अब हमेसा कोशना को सीखते है छोटे होते हैं तो अपने बड़ों से सीखते हैं बड़े होते हैं तो अपने छोटों से सीखते हैं अपने दोस्तों से सीखते हैं अपने फैमिली से सीखते हैं तो हमेसा सीखते ही रहते हैं चीजों को सीखना बहबार में परवरतन या अपर मार्जन या बदलाव है ठीक है तो सीखना क्या है बहबार में जो भी परवरतन होता वो सीखना कहला आता है कई बार हम लोग देख चुके हैं सीखना उद्देश पूर्ण बहा निर्देशित होता है ठीक है जो सीखना होता है वो क्या ह उद्धेश पूर्ड होता है, कि न कोई उद्देश रहेगा, हमारा कोई मोटिफ रहेगा, तब ही हम चीजों को सीखते है। पिर एकी सीखना जो है इस्थानांतरित भी रहता है ठीक है चीजे जो होती है वो बदलती भी रहती है एक इस्थान से दूसरे इस्थान तक जैसे क्या कि आपने सीधे हाँ से कोई चीज सीखी आप उल्टे हाँ से भी काम करने लग गए बही चीजे ठीक है तो ये चीजे रह यह सब लोग सीखते हैं, एह हम वे साथ चलती रहती है, तो यह सीखने की बिसेश्ता है, आपको कोई भी पांच याद कर ली नहीं है, ठीक है, simply यह आप इन्हाँ याद कर सकते हैं, अब हम definition देख लेते हैं, सीखने की यह बहुत मुषी जाती है, और यह TET में भी important है, कि TET बगार हमें सीधी सीधी definition लिखी होगी, आपसे पूछ लेगा, ये गथन किसका है, ये definition किसने दिये, ठीक है, तो चार आप्षिन देखने को मिलेंगे, आपको लगाना पड़ेगा, तो अभी से अच्छे से पढ़ लेते हैं, तो पहली जो definition है, वो इसके नर के अंसर, ठीक है सीखना क्या है तो सीखना बैवार में उत्रोत्तर सामानजश्य की प्रक्रिया है ठीक है सिंपल सी डेफिनेशन है किसकी इसकनर की कि जो सीखना है वो क्या है बहेबियर में उत्रोत्तर सामानजश्य की प्रक्रिया है ये काता इसकनर ने गिलफोर्ड ने क्या कहा, गिलफोर्ड ने कहा, कि बहवार के कारण बहवार में परवर्तन ही सीखना है, कि बहवार के कारण आपके बहवार के कारण जो बहवार में परवर्तन होता है, वो सीखना होता है, यह गाता गिलफोर्ड ने, तो याद रख लिए ने, गिलफोर्ड क कहा था कि अनवावयन की experience और प्रसिचन training के दौरा बेवार में जो भी परवरतन होता है वो क्या है वो सीखना है तो ऐसे याद रख लेना कुरो ने क्या का कि आदतों ग्यान अभिवरतियों का अरजन ही अदगम है वतरब सीखने की जिदनी भी definition है वो कौफी आसान है तेख आप इन्हें याद कर सकते कि गिलफोर्ड ने कहा था कि बेवार की कारिन बेवार में परवरतन हो रहा है तो वो सीखना है गेट से बम अन्य ने कहा कि अन्य ने कहा कि पहले के निर्मेद भीवार में अन्य ने कहा है अपने experience वार कोई नई चीज़ें जोड़ दी आपके परवरतन हो गया आपके behavior में तो वो क्या है वो अधगम है तो यह Calvin के अन्सार है आपको उपर से दो या तीन definition है याद कर लेनी जैसे गिलफोर्ड की याद रख लेना और वुड़वर्द की याद रख लेना इसकिनर की याद रख लेना यह important है तो इसकिनर की अच्छे से याद रख लेना कि वो पूछी जा चुकी है अब हम देख लेते हैं अधगम को प्रभावित करने वाले कारक मतलब कौन-कौन से ऐसे कारक है इसके बारे माकर आपको लिखने को आता है दो नमर में यह पूछे राता है तो आप इनके बारे में भी लिख सकते है जैसे कैसे सारी रिक रख मानसिक स्वास्त जो होता वो कैसे अधगम को प्रभावित करते है अब जैसे क्या है कि आप आप बिल्कुर फेट हैं ठीक है आप में एकदम फूर्ती रहेगी आप active रहेंगे किसी भी चीज को बहुत जल्दी सीख लेंगे ठीक है आपका मन रहेगा उसी जब आप active रहते हैं आप स्वास्त रहते हैं आप कोई बिमारी नहीं होती तो आप ची चीजे होती हैं तो सारी मानसिक स्वास्त जो प्रॉवित करता है अधगम को सीखने को दूसरा है सीखने की इच्छा आप सीखने की इच्छा कैसे प्रॉवित करती है जैसे कोई चीज आपको सिखाई जा रही लेकिन आपका सीखने का खुदी मन नहीं है आपका सीखने का मन अगर आप मोटिबेट नहीं है किसी चीज को लेकर तो भी आप सीजों को नहीं सीख पाएंगे और माली कोई मोटिवेशनल स्पीकर आजए तेके उसके बाद आप चीजों को सीख रहे हैं तो आपका मन लग रहे हैं यह तो करने ही करना है तो यह भी चीज होती है प्रेना का बातवरण कैसा आप किस बातवरण में सीख रहे हैं माली आपका विध्याले जो सांथ जगे पे बना हुए ठीक है टीचर पढ़ा रहा है बहुत अच्छा है होसे महां अच्छी ची हवा चल रही है अप शीजों को सीख रहे हैं बहुत अच्छा लग रहे है लेकिन माली बातवर्ण लाधा करते हैं पर विशर सामगरी होती है उसका सवरूप भी प्रभवितर करते है माले आपकी printed है जो बुक्स बगारा होती है और उनका मनहीं कर एगी पढ़ने का यह माली जो जो सौरूप है, वो काफी कठेन है, ठीक है, उनकी language जो लिखी हुई है, उसमें books में, वो काफी tough है, तो बच्चों का मन नहीं करेगा, simple लिखी होगी, तो बहुत अच्छे से मन करेगा, तो सौरूप भी प्रभवित करता है सीखने को, फिर कि अनुशाष निवा मुरुची, आपका जिस चीज में interest होता है, आप उस चीज को सीख लेते हैं, जिस चीज में interest नहीं होता है, उसे आप नहीं सीख पाते हैं, जैसे क्या कि एक तरफ आपसे कह दिया रहा है कि आप car सीख लो, दूसरी तरफ आपसे कह दिया रहा है कि नहीं, आप typing सीखो, तो आपको दोनो अगर आप बहुत ज़्यादा मैचुर हैं, तो आप चीजों को जल्दी सीख लेंगे, आप मैचुर नहीं है, तो आप उस चीज़ को नहीं सीख पाएंगे, जैसे कि 10-12 साल का लड़का जो होता है, वो इतना मैचुर नहीं होता, चीजों को इंपोर्टेंस नहीं समझता, तो वो चीजों को जल्दी नहीं सीख पाता, लेकिन अगर आप मैचुर हैं, तो आप चीजों को जल्दी सीख लेंगे, फिर है कि सिच्छन बिदी, कि आपको किस सिच्छन बिदी का यूज करके पढ़ाया जा रहा है, तो आप चीजों को अच्छे से सीख लेंगे, फिर आता ह क्या कि अभी आप जो डियलेट कर रहे हैं तो कई सारी चीज़ें आप पहले से पढ़ चुके हैं तो पहले से चीज़ों को पढ़ चुके हैं तो आप वो चीज़ें जल्दी सीख ले रहे हैं और जो चीज़ें पहले आपसे नहीं पढ़ी जैसे मनो विग्यान है यह आपने पहले से नहीं पढ़ाओगा, बाल विकास आपने, पहले से नहीं पढ़ाओगा, तो थोड़ा कम इंट्रेस्ट आ रहा होगा, इस टार्टिंग में, लेकिन देरे-देरे करके प्रभावसाली बिधियों के बारे में जान लेते हैं, कि कौन-कौन सी अधगम की प्रभावसाली बिधिया है, मतलब सीखने की कौन-कौन सी प्रभावसाली बिधिया है, ठीक है, effective methods of learning, इसमें सबसे पहला जो method आता है, वो आता है करके सीखना, यह हम कह सकते है, learning by doing, इसमें बच्चा क्या होता है, किसी भी चीज़ को सीखना होता है, तो वो खुद करके सीखता है, ठीक है, जब खुद करके सीखेगा, तो उसे गलतिया होंगी, बहुत गलतिया होंगी, ठीक है, पिर उन गलतियों को कम करेगा, फिर गलतिया होंगी, पिर उन में और सुधार करेगा तो दिरी दिरी करके वो चीज़ों को सीख जाएगा तो ऐसे जब बच्चा कोई चीज़ सीखता है तो वो जो सीखना होता है वो उसका इस्थाई होता है ठीके वो हमेशा उसे इस चीज़ को याद रखता है तेंकि लंबे समय तक याद रखता है उससे चीज़ें आयाद रहती है तो भाई कहा गया कि करके सीखने सबसे अच्छा मैथर बताएगा कि जिस कार को बालक स्वैम करते हैं उस कार को करने में भी जल्दी सीखते हैं इसका कारण है कि उसे करने में भी उसके द्वारा उद्दीस का निर्मान करते हैं उसे करने की योजना बनाते हैं और उसे पूरा करते हैं इसके बाद अधगम में कितना सफल हुए उसका आक्रंद करते हैं और अपनी गलतियों का पता लगाए कि उसमें सोधार करते। तो इसलिह सब से अच्छा मैथधर बताएगा है कि इसमें बालक कोई भी कार करेगा तो स्वैम करेगा गलतियinky करेगा फिर गलतिय vertex पर सदार करेगा तो ऐसे करके जो बालक सीखते हैं छीजों को Widma वह स्थाइए इसलिए करके सीखना सबसे अच्छा मेथड बताया गया है दूसरा जो मेथड यह वह अनकुरण द्वरा सीखना दोजार सबसेगे हैं इस प्रक्रिया का आरम सैस्ववस्ता से ही प्रारम हो जाता है इसलिए अधिगम की अतियंत महत्पूर्ण बिदी है इस बिदी में छादर सिचक दोरा अपने दोरा की जाने वाली किरियाओं का अनकुरन करके सीखते हैं इस बिदी में सिचक छादर के लिए आदर्श होता है अगर हम इस मेथट की बात करें अनकुरन कर रहे हैं आप किसी इंसान का जैसे आपके सामने आपके ममी पापा जैसा कर रहे हैं आप भी बैसी करने की कोसिस करने तो यहीं कि सीखने की इस अबस्ता का जो प्रारम है वो सैस्ववश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश्वश तो यह है आपका अनुकरण दौरा सीखना नेक्स जो हमारी बिदी यह वह है निरिचन करके सीखना यानि की लर्णिंग वाई ऑप्चरबेशन इस बिदी में क्या होता है कि इस बिदी में जो चातर होता है जो इस्टुडेंट होता है वो बस्तु यह घटना को देखकर उसका होता है जैसे टीचर है वो प्रैक्टिकल कर रहा है आप उसे देख रहे हैं तो उस देखकर आप जो ग्यान प्राप्त कर रहे हैं जो ग्यान होगा वो इस्थाई होगा निरिचर करते समय बें वस्तु को छूते हैं प्रयोग करते हैं इस प्रकार से भी कार में एक से अधिक ग्याने इंदरी को प्रयोग करते हैं अब होता कि है कि जब भी हम कोई कार ऐसा करते हैं जिसमें एक से अधिक ग्याने इंदरी यूज़ हो रही है जिसमें एक से अधिक ग्याने इंदरी यूज़ हो रही है जब एक से अधिक ग्याने इंदरी जो होती है वो यूज़ होती है तॉप लंबी समय तक में चीजा याद रहती है, तो भाई का गए जब भी नेडिक्षंट करके सीकते तो हमारी आंख कान होते हैं, कान ओसे सीिम सुनती हैं चीजो को आखों से देख रहे होते हैं ,फिर हातों से यूज कर रहे हैं, तो यह सारी चीजें एक सजय के ज्गान हि ले जाए उसे पहले स्वयम अबलोकन कर ले अब टीचर सिखा रहा है निरिच्छन विदी की बादिम से अब टीचर जो करेगा भई तो चात्रे वो देखेंगे भई तो अब्जर्ब करेंगे लेकिन जब भी वो ऐसी जगह ले जाए जहां पर उसे अब्जर्विशन कराना है चात्रों को तो चीजे दिखाने हैं निरिच्छिट करवाना है तो पहले खुद अब्जर्ब कर ले खुद प्रेक्टिकल करके देख ले कि वो चीज सही है कि नहीं उसके बाद इस्ट्विएंट को करा है तो इसे खत्रा जो होगा वो कम हो जाएगा तो ये विदी भी हमने उसके ग्यान का अभिन अंग बन जाते हैं तो परिशन करके सीखने में क्या होता है कि हम क्या गरते हैं नए नए तत्यों की खोज करते हैं और जब भी हम नए नए तत्यों की खोज करते हैं तो बहुत सारी चीज़ा हमें सीखने को मिलती है उसे तो ये होता परिशन करके सी तो यह होता है परिष्ण करके सीखना या लर्निंग वही टेस्टिंग तो हमने सीखने की जो effective method थे उनके बारे में जान लिया अब हम सामोहिक बिधियों द्वारा सीखना देख लेते कि कौन-कौन सी सामोहिक बिधियों है जिनके दौरा हम सीखते हैं चीजों को यहां देखि जो अधगम होता है वो बिद्या दोनों बिधियों द्वारा होता है इन दोनों में सामोहिक जो बिधिया होती वो अधिक उप्यों की इव expensive आपने चीज़ें षीखते हैं तो देखिए दोनो तरीके से लेकिन effective कौन सा जादा रहता है तो जो सामोहिक बिदूग क के माद्यम साब जो भी चीज़ सीखते हैं वो अधिक उपयोगी होती और प्रभाव साली होती क्यों होती इतनी effective क्यों इसमें क्या ग्रुप के माद्यम से सीख रहे हैं सभी के बिचार उसमें समलित होते हैं कि कोई बिचार आपके मन में आया आपने बताया कुछ कोई बिचार जो है आपके दोस्तों के मन में आया उसने बताया कुछ बिचार जो है टीचर ने अपने रखे तो ऐसे करके कई सारे बिचार आते हैं चीजों को तो हम चीजों को जल्दी सीखते हैं दूसरों की बिचार सुनने का मौका मिलता है तो इसलिए जो स्वामोईग विधिया उसे अच्छा माना गया है तो कौन-कौन सी स्वामोईग विधिया है वो देख लेते हैं तो स्वामोईग विधिया में कौन-कौन सी विधिया आ जाती है तो उसमें सम्भिले ने बिचार गोश्टी विधिया आती है तीसरा है समूँ अदगम, कि समूँ में बच्चों को बिठाल दिया गया, उनसे कोई ना कोई टॉपिक दे दिया उसे सीखने के लिए कहा गया, यह बर्कसव बिदी तो यह जितनी भी बिदी हैं वो कैसी हैं यह सामोहिक बिदी हैं जिनके माद्यम से हम लोग चीजों को सीखते हैं या अदगम करते हैं सबसे पहले समीलर्वन विचार गोश्टी बिदी की बात अगर हम करें तो इसे conference-event seminar method भी कहते हैं इंग्रिस में इस बिदी में किसी business बिसे पर छातर छातरों दोरा विचार विमर्ष बाद विवाद एक निश्य समय में करना होता है इसमें ऐसे प्रकण पर विचार किया जाता है जिसमें सभी सदश्यों की रुची होती है अब होता कि ऐसा मिलेर में विचार गोश्टी विधी में है इसमें हम क्या करते हैं एक business topic ले लेते हैं ठीक कोई topic ले लेते हैं उसमें विचार विमर्ष करते हैं कई सारे group होते हैं बच्चों के अब उनसे क्या कि उस चीज़ पर विचार रखने को कहा जाता है जैसे कि आरशन topic ले लिया तो आरशन topic उपर विचार रखने को कह दिया तो कोई पच्च में भी होगा कोई बिपच्च में भी बोलेगा तो हर तरीकी की विचार हमें सुनने को मिलेंगे तो यह होता है कि इसमें क्या करते हैं कि विचे पर चात्र चात्रों दोरा विचार भी मर्श होता है वो बाद विवाद करते हैं और वो एक निश्चिस समय होता है उसमें उसे करना होता है ऐसा नहीं कि एक ही ग्रूप है जो बोलता जारा बोलता जारा दूसरे सुनी रहे हैं बोली नहीं रहे कुछ ठीक है तो ऐसा नहीं होता है एक निश्य समय होता है इसमें सभी को बोलना होता है इसमें ऐसे पिक्रेंड पर विचार किया जाता है जिसमें सभी सदर्श्यों की र जोबी सुनने का मिल रही एसा नहीं हो रहा है कि हम हाता पाई कर दे रहे मार्पीट कर दे रहे महार्पीप तुम्हें आजे बोल दिये तो सबी के बिचारों को सुनने का हुआ हो माँका मिल रहे है। कि दूसरा क्यूंック ऐसा सोच रहे है। ठीक है यह हमें जानने का माँका मिलता है। ठीक है तो ये हो गया आपका क्या, पिचार गोष्टी हो एवं संवीलन बिधी। दूसरा जो method है वो है project बिधी। शाथम एक पर प्रोज़क्त में च्र ceux इतने इतना अब होता है जिसे राजनीती में इंट्रेस्ट हो तो और वह बच्चे एक साथ नुझल बना लेते हैं वह और यह कि खेल वाले एक साथ इसमें होता है की जो फोचकत की स्वतंद्र होता है चीज़ों को करने के लिए तो इससे जो सीखना होता है वो आसान हो जाता है उसके लिए टीचर सिर्फ मार्ग दिखाएगा आपको आप आपीगों करना है इसमें प्रते एक समूझ होता अपनी इच्छा निशार अपना प्रोजेक्ट चुन लेता है तो इ प्रोजेक्ट को कम्प्रोजेक्ट करते हैं तो यह आपका प्रोजेक्ट विदी अब सीखने के नियमों का सैचिक महत देख लेते हैं तो सीखने के नियम है उनका सैचिक महत क्या है चीज़ों तो हम बहुत सारी सीख रहें ठीक है नियम हम पढ़ लिए अब उनका सैचिक महत क तो दीखे कि चात्रों में तत्फरता-जागरत करने में सीखने के नियमों को बहुत जरूरी है हो ना छात्र अपने कारिको जब त wied को तैयार हो तो तत्फरता का नियम ! यह कहता है आगे हम पढ़ें जब थॉण ड़े was hired in पड़ना नियम भी पड़ेंगे तो शीकने को नियुमों को सैचिक भमधू हो जिखने के लिए दूसरा है कि और त्यार तही नियुतु की सीखनी की ज्रूर जाघना आयाता है तो चाटर को जागरत करने में इसमें 1400 अच्छा रहता है अगर आप प्रैक्टिस नहीं कराएंगे और बच्चा प्रैक्टिस नहीं करेगा तो वह चीजों को भूल जाएगा तो वह चीज जो होगी वह उस्थाही रहेगा वह ग्यान इस्थाही रहेगा वह बना रहेगा ठीक है जल्दी चीजों को भूलेगा नहीं तीसरा है कि अनभव इस्थाना अंत्रण में अनभव इस्थाना अंत्रण से मतलब है कि experience को बाटने में तो इसमें क्या होता है कि आपने कोई चीज़ सीखी तो आपको कुछ experience हुआ अब आपका कोई junior है वो कोई चीज़ कर रहे है प्रियोग में भी बिसिस महत होता है प्रेरक जो होता है, ये भी महतपूर्ण जो भूमका है वो आदा करते हैं, कि माले कुछ बच्चे होते हैं आप उन्हें प्रुस्कार दे दें तो बहुत जल्दी मोटिवेट हो जाते हैं किसी भी काम को करने के लिए या किसी की आप खाली प्रिशनशा कर दें, तो वो उससे मोटिवेट हो जाता है कि क्लास में उसकी तारीफ होगी सबी के सामने ठीक है, तो ये प्रेरक भी महतपूर्ण भूमका अदा करते हैं फिर है कि सो क्रिया पर बल देने पर, मतब स्वयम क्रिया करने पर आप बल दें बच्चों पर तो वो चीजों को जल्दी सीखते हैं और अच्छे से सीखते हैं और इसमें जो बच्चे जो चीजों को सीख रहे हैं वो ग्यान इस्थाई होता है तो यह चीज़ हम पहले ही जान चुके करके सीखना method आईगे तो यह थी सीखनों की नियम का सेच्चिक मैथ जो सीखने के नियम है उनका सेच्चिक मैथ यह और हो जाएगा इन points को आप लिख सकते हैं तो इसी के साथ यह topic भी आपका complete होता है अब हम मिलेंगे next वीडियो में ठीक है और next topic के साथ thank you so much for watching this video